हेलो स्टूडेंट, मैं पवन बमोरिया उड़ान डिजिटल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूँ। आज हम फिजिक्स का चैप्टर तेरह नाभिक न्यूक्लियाई डिस्कस करेंगे। इसमें से तीन नंबर के ऑब्जेक्टिव आते हैं। तो देखते हैं, पहला क्वेश्चन लेते हैं, सही विकल्प चुनकर लिखिए, चूज अ करेक्ट ऑप्शन। पहला क्वेश्चन है, अल्फा कण निम्नलिखित परमाणु का नाभिक होता है। तो मैंने लास्ट जो वीडियो है इसमें आपको बताया था कि ये जो अल्फा पार्टिकल होता है ये होता है हीलियम का न्यूक्लियाई, एच ई टू पॉजिटिव, ये एच ई टू फोर बोलते हैं हम। तो ये हीलियम का न्यूक्लियस होता है, हीलियम का नाभिक होता है अल्फा पार्टिकल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अभिक्रिया है, एक रिएक्शन दी है, इसमें ए और जेड क्या है। तो ये बहुत आसान सा कंसेप्ट है। इसमें ये जो है 92, ये एटॉमिक नंबर है और ये एटॉमिक मास है। अब आपको टोटल यहाँ पर Z plus two is equal to ninety two होना चाहिए और A plus four is equal to two thirty eight होना चाहिए। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, Z plus two is equal to ninety two write करेंगे और Z की वैल्यू कितनी आ जाएगी 90। ऐसे ही A plus four आपको क्या राइट करना है 238, और यहाँ से A की वैल्यू कितनी आ जाएगी 238 minus four is equal to two thirty four, दो सौ चौंतीस। तो हमको A और Z दोनों मिल गए, मतलब हमको यहाँ से क्या मिलेगा, जो A मिलेगा उसकी वैल्यू कितनी होगी और Z मिलेगा उसकी वैल्यू कितनी होगी। तो Z की वैल्यू हो जाएगी 90 और A की वैल्यू हो जाएगी 234। तो 234 90 होगा A और Z की वैल्यू, तो इसका राइट आंसर B होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, सूर्य में ऊर्जा का स्रोत क्या है, source of energy in the sun. तो आप जानते हैं कि वहां जो सन है उसमें क्या होता है, वो जो हाइड्रोजन के प्रोटियम जो होते हैं, प्रोटियम वो फिजन करते हैं और हीलियम पहले ड्यूटेरियम फॉर्म करते हैं, सॉरी ड्यूटेरियम फॉर्म करते हैं और बाद में वो ड्यूटेरियम जो है वो किस फॉर्म में, अल्फा पार्टिकल के या हीलियम के न्यूक्लियस में चेंज हो जाते हैं इस टाइप से, और इसमें बहुत सारी एनर्जी ऊर्जा उत्पन्न होती है। तो यहाँ से आपको पूछा है कि कौन सा ये जो प्रोसेस होगा सन में स्रोत के लिए, उसका ऊर्जा के लिए, एनर्जी के लिए, तो वहां पर फिजन होता है, फ्यूजन होता है। तो फ्यूज हो रहे हैं, न्यूक्लियस क्या हो रहा है, फ्यूज। तो यहाँ आएगा सी फ्यूजन, ठीक है। फिजन मतलब ब्रेक होना और फ्यूजन मतलब ज्वाइन होना। तो संलयन प्रक्रिया होती है सूर्य के अंदर। प्रोटॉन जो है, प्रोटियम जो है वो आपस में मिलते हैं और प्रोटियम हीलियम, पहले <clears throat> ये बोलते प्रोटियम प्रोटियम ड्यूटेरियम बनाएंगे और ड्यूटेरियम से हीलियम का न्यूक्लियस बनता है।
संलयन प्रक्रिया के लिए उपयुक्त है। संलयन प्रक्रिया, संलयन मतलब फ्यूजन के लिए। तो फ्यूजन के लिए अभी देखा हमने हीलियम में प्रोटियम चाहिए, तो प्रोटियम जो है ये बहुत ही कम मास वाले पार्टिकल होते हैं, तो हम लाइट न्यूक्लियाई यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे? लाइट न्यूक्लियाई, हल्के न्यूक्लियस, हल्के नाभिक यूज करेंगे, लाइक प्रोटियम, ड्यूटेरियम। संकेत जेड ए एक्स क्या प्रदर्शित करता है? तो ए जो है वो तो प्रोटॉन को यूज, ये ए जो है, हाँ ए जेड की बात कर रहे हैं, जेड जो है वो प्रोटॉन को शो करता है और जो ए है वो एटॉमिक मास को शो करता है। लेकिन न्यूट्रॉन अगर फाइंड करने हैं तो हम ए में से क्या करेंगे, जेड को माइनस कर देंगे, तो हमें नंबर ऑफ न्यूट्रॉन मिल जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं neutron plus proton is equal to A होता है। तो यहाँ पर राइट सिलेक्ट करना है, तो जेड तो प्रोटॉन को शो करेगा, जेड प्रोटॉन को शो करेगा और ए माइनस जेड न्यूट्रॉन को, तो बी जो है इसका राइट आंसर होगा। एक नाभिक में गामा किरणों के उत्सर्जन में क्या होता है? जब गामा रे का इमिशन होता है तो गामा रे के इमिशन से न तो अल्प, न तो एटॉमिक नंबर और न एटॉमिक मास में चेंज होता है, क्योंकि गामा रे मतलब एनर्जी है, रेडिएशन है। तो लिखा है change in proton number and neutron, neutron number change, केवल न्यूट्रॉन का नंबर चेंज होगा, change in proton number and neutron number, sorry पूरा लिखा है there is no change, तो आएगा प्रोटॉन नंबर और न्यूट्रॉन के नंबर में कोई चेंज नहीं होगा, एटॉमिक मास एटॉमिक जो नंबर है वो दोनों चेंज नहीं होते, याद रखेंगे गामा रे के इमिशन में। अल्फा और बीटा इमिशन में ये चेंज हो सकते हैं, तो याद रखेंगे। वन ग्राम, एक ग्राम पदार्थ के इक्विवेलेंट एनर्जी कितनी होती है, तो E is equal to M C square से हम फाइंड कर सकते हैं। वन ग्राम बोला है, वन किलोग्राम में बदल लेंगे, ten to the power minus three, यहाँ आ जाएगा three into ten to the power eight का स्क्वायर, मुझे मिल जाएगा nine into ten to the power sixteen, sixteen में से थ्री गए तो थर्टीन जूल, तो three nine into ten to the power thirteen joule, right answer D होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। चलिए समझते हैं, पहला क्वेश्चन लेते हैं। नाभिकीय विखंडन की नियंत्रित श्रृंखला में तीव्रगामी न्यूट्रॉनों को मंदक की सहायता से मंडित किया जाता है। मंदकों को मंदित किया जाता है। मंदगामी न्यूट्रॉनों को क्या कहा जाता है? तो मंदक कहा जाता है, डी एक्सलेट कहा जाता है। क्या होता है कि जो नाभिकीय विखंडन होता है, फिजन जो होता है, उसमें क्या किया जाता है, वो जो न्यूट्रॉन होते हैं उनका जो वे वेलोसिटी होती है उसको कम किया जाता है, तो डी एक्सेलरेट किया जाता है, तो रिटार्टेशन करते हैं, तो ये रिटार्टेड न्यूट्रॉन यूज होते हैं, तो उनको क्या कहा जाता है? तो मंदगामी न्यूट्रॉनों को मंदक कहा जाता है। हिंदी में तो मंदक बोलते हैं और इंग्लिश में रिटार्टर बोल सकते हैं या डी एक्सेलरेटर बोल सकते हैं, डी एक्सेलरेटर।
याद रखेंगे, डी एक्सेलरेटर। नेक्स्ट, आइंस्टीन का अभी बताया था मैंने, E is equal to क्या होता है, एम सी स्क्वायर। एनर्जी को मास में और मास को एनर्जी में कन्वर्ट किया जा सकता है। आइंस्टीन साहब ने ये कहा है कि हम मास को एनर्जी में, द्रव्यमान को ऊर्जा में और ऊर्जा को द्रव्यमान में चेंज कर सकते हैं, दोनों इक्वल है। नाभिक में न्यूट्रॉन का द्रव्यमान लगभग खालिस्तान के द्रव्यमान के बराबर होता है। Mass of neutron in the nucleus is almost equal to the mass of proton. Neutron जो है उसका मास प्रोटॉन के इक्वल होता है, नियरली इक्वल होता है, थोड़ा सा डिफरेंस होता है, तो प्रोटॉन के इक्वल होता है। नेक्स्ट है, कौन सी प्रक्रिया में हल्के नाभिक मिलकर, तो अभी बताया था मैंने, फ्यूजन, संलयन, संलयन नाभिकीय संलयन, new-, nuclear fusion, fusion sorry, nuclear fusion जो होता है उसमें क्या होता है, हल्के नाभिक मतलब लाइट न्यूक्लियाई कंबाइन होकर हेवी नाभिक, हेवी न्यूक्लियस का फॉर्म, फॉर्मेशन करते हैं। नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का उपयोग किस रूप में किया जाता है? तो नाभिकीय रिएक्टर डी टू ओ यूज किया जाता है। तो डी टू ओ किस रूप में यूज किया जाता है? तो ये भी मंदक होता है, डी एक्सेलरेटर होता है, याद रखेंगे डी एक्सेलरेटर, मंदक के रूप में डी टू ओ का यूज किया जाता है। हेवी वाटर का यूज करते हैं न्यूट्रॉनों को की वेलोसिटी को कम करने के लिए। ए इज इक्वल टू थर्टी से लेकर A is equal to one seventy द्रव्यमान के परास में खालिस्तान का मान लगभग नियत होता है। तो A is equal to thirty to A one seventy तक पर न्यूक्लियॉन बॉन्डिंग एनर्जी, प्रति न्यूक्लियर बंधन ऊर्जा, मैं हिंदी में लिखता हूं पहले, सॉरी, प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा ये नियत रहती है, हर एक न्यूक्लियॉन पर बंधन ऊर्जा नियत रहती है। पर new-, nucleon bonding energy, energy जो है वो क्या होती है, कांस्टेंट होती है, पर न्यूक्लियॉन बॉन्डिंग एनर्जी कांस्टेंट होती है। नेक्स्ट है given answer one word और वन सेंटेंस, एक शब्द एक वाक्य में उत्तर दीजिए। नाभिकीय संलयन को प्रदर्शित करने वाला कोई समीकरण, अभी बताया था फ्यूजन का, फ्यूजन का क्या बताया था, प्रोटॉन, प्रोटियम और प्रोटियम जो है वो क्या बनाएंगे, ड्यूटेरियम, तो ये हो गया। और ड्यूटेरियम और ड्यूटेरियम जो है वो क्या बना लेते हैं, यहाँ पर हम वन एन जीरो राइट कर सकते हैं और ये बना सकता है हीलियम टू पॉजिटिव फोर। तो ये हो गया एग्जाम्पल न्यूक्लियर फिजन का। नाभिकीय संलयन प्रयोगशाला में संभव क्यों नहीं है? Why is nuclear fission not possible in laboratory? अब जानते हैं कि ये जो फ्यूजन हो रहा है उसमें दोनों के न्यूक्लियस होते हैं, दोनों पर पॉजिटिव चार्ज होता है, तो दोनों को अगर हम एक दूसरे की तरफ लाएँगे, अट्रैक्शन बोले तो अट्रैक्शन होता नहीं, उनमें रिपल्सन होता है, और रिपल्सन हो रहा फिर भी हम उनको एक दूसरे से कंबाइन करने की ट्राई करेंगे, तो उसके लिए मुझे चाहिए high pressure and high temperature. High pressure and high temperature बहुत हाई होना चाहिए, दोनों उच्च होना चाहिए, उच्च ताप उच्च दाब होना चाहिए, और ये जो है लैब में पॉसिबल नहीं है। इसलिए विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के किस भाग की भेदन क्षमता सर्वाधिक होती है? तो पेनिट्रेटिंग पावर आपको याद रखना है, सबसे अधिक किसकी होती है? पेनिट्रेटिंग पावर गामा रे की सबसे अधिक होती है, गामा रे, गामा किरणों की विभेदन क्षमता सबसे अधिक होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। मुक्त न्यूट्रॉन के क्षय को प्रदर्शित करने वाला समीकरण, तो इसमें कोई भी, अभी मैंने बताया था कि one one plus one one is equal to one two plus एक न्यूट्रॉन आ जाएगा जीरो वन, सॉरी उल्टा लिख दिया, एन वन जीरो। तो इस टाइप से हम कुछ भी शो कर सकते हैं न्यूट्रॉन के लिए। हालाँकि न्यूट्रॉन का मास वन होता है, तो इसके लिए मुझे कोई नया इक्वेशन ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि क्रिप्टॉन है, क्रिप्टॉन पर बमबारी की, या सोडियम पर की, या मैग्नीशियम पर की, या किसी पर भी की, तो उससे हमको क्या मिलेगा, एक न्यूट्रॉन फ्री मिलेगा। और न्यूट्रॉन पर यहाँ जीरो होता है और यहाँ वन होता है, तो मैंने शायद रॉन्ग लिख दिया था। नाभिक के आकार का क्या ऑर्डर होता है? तो size of nuclei ten to the power minus fifteen metre होता है, ten to the power minus thirteen centimetre होता है, याद रखेंगे। वन फर्मी भी बोलते इसको। सभी नाभिकों में आवेश का घनत्व एक समान होता है, यदि हाँ तो इसका ऑर्डर बताइए। तो ऑर्डर तो सेम होता है, इनका घनत्व जो है न्यूक्लियाई का सेम होता है, उसका आपसे ऑर्डर पूछा है, तो ये अराउंड आता है ten to the power, a, fifteen के अराउंड आता है। नाभिक की त्रिज्या उसकी द्रव्यमान संख्या पर किस प्रकार रिलेटेड होती है? तो जो रेडाई होती है वो आर जीरो एन टू, ये जो ए होता है उसके वन बाय थ्री टाइम्स होती है। तो ये रिलेशन होता है रेडाई और एटॉमिक मास के बीच में। ये इमेज जो कॉलम है, दो ही पॉइंट है हमारे पास, बहुत इजी मिल जाएँगे। नाभिक की रेडाई अभी बताई थी R zero into A to the power one by three, और ये मास डैमेज जो है वो कितना होगा, Z M P plus A minus Z M N minus M. ये जेड क्या है, atomic number, number of proton into mass of proton, ये है number of neutron into mass of neutron minus atom का मास। तो ये जो छोटा सा पार्ट था ये भी अच्छा था और इसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं और आएँगे क्वेश्चन, तो आप इसको अच्छे से स्टडी कीजिए और अपने दोस्तों तक उसको शेयर कीजिए। कुछ डाउट है तो मुझे बताइए। Thank you.